अज केंदरिय मंत्री मंडल के द्वारा सहकारिता के शेत्र में तीन प्रमुक निर्णे लिये गए और उन तीन निर्णेओं के अतरिक्त दो अन्य प्रमुक निर्णेओं के बारे में मैं आपको जानकारी देने के लिए उपस्ति थुआओ देश में सहकारिता शेत्र ग्रामीन शेत्र के क्रशकों से जुड़ा हुआ क्रिशी उत्पादक्ता और क्रशकों के आई से जुड़ा हुआ एक प्रमुक शेत्र है प्रधानवंती नरेंद्र मोदीजी के नेतरत में इन तीन निर्णेओं के द्वारा देश में जो कॉपरेटिव एक 1984 में बना था और उसके बाद 1987 में ट्राइफएट बना था आज 35 वर्ष बाद तीन नए सहकारी संगों का निर्मान और किया गया है और इस निर्णे के द्वारा सेटिंग अप ए नाशनल कॉपरेटिव एक्सपोर्ट सोसाइटी सेटिंग अप ए नाशनल लेवल कॉपरेटिव सोसाइटी फोर और्गनिक प्रोडेक्ट्स setting up a national level multi-state seat cooperative society की स्थापना की गई है मानि प्रधान मंत्री जी के नेतरत में इन तीन निर्णेओं के द्वारा देश में सहकार से सम्रद्धी ग्रामीन शेत्रों में कृष्को का आहे में व्रद्धी और उसके साथ ही साथ सहकारीता मंत्राले द्वारा अन्य मंत्राले के साथ all of the government approach लेते वे देश की ग्रामीन जो कृष्शी आया है उसको हम किस प्रकार से अंतरराष्ट्य मानकों के अनुरूप करके उसको अंतरराष्ट्य इस्तर पर ले जाकर के उसके एक्सपोर्ट में हम ब्रद्धी करें इसके लिए स्निर्णे के द्वारा सुनिश्चित किया गया है हम जानते हैं कि सहकारी समीतियों के माध्यम से किसानों को बीज उपलब कराने उनके द्वारा उत्पादित और्गनिक प्रोडेक्ट की मार्केटिंग तथा क्रिशी उत्पादों के एक्सपोर्ट में साहेता देने के लिए इन तीनों संशोधनों के माध्यम से राश्टिय स्तर पर मल्टी स्टेट कॉपरेटि सोसाइटी स्थापना करने के लिए मंत्री मंदल द्वारा अनुमोधन किया गया है हम ये भी जानते हैं कि हमारे देश में कॉपरेटि सोसाइटी का इतना महत्व है कि देश में 8,50,000 रजिस्टर कॉपरेटिव हैं जिसमें लगभग 29 करोड मेंबर हैं और यह सदस्य प्रमुक रूप से ग्रामीन इलाकों से हैं किर्शी और अलाइट गतिविदियों से जुड़े वे हैं यह संशोधन उनके जीवन में समवर्धन लाने के लिए आई बढ़ाने के लिए कैपिस्टी बिल्णिंग बढ़ाने के लिए क्रामीन शित्र के आधार्पू ठाचे के विकास के लिए किये गए हैं और इसलिए भारत में एक बहुत बड़ी सम्ता हमारे और ऑर्गनिक प्रड्यूस में है और भारत के औरगनिक साठी पर जो दारह एं उसको अंतर और इसके लिए जो अभी तक देश में एक आभाव मैसूस किया जा रहा था कि नैशनल लेवल पर कोई कॉपरेटिव संस्ता नहीं है ये विशेश रूप से हमारे किसानों के जो और गनिक प्रड्यूस हैं उनकी आउशक्ताओं को पूरा करने का काम करेगा इसके साथ ही साथ भारते भी सहकारी समीती लिमिटेट के द्वारा जो हमारे सीट का प्रोडेक्शन और प्रोक्यूर्मेंट है और किसानों का जो सीड है बीज है उसके लिए एक ब्रैंड की उपलब्दी कराने का काम इसके द्वारा किया जाएगा और देश के कॉपरेटिव नेटवर का भी उपियोग किया जाएगा उसके साथ ही साथ ये सोसाइटी के माध्यम से सप्लाई चैन, एंट्वेंड इंस्टूशन सपोर्ट और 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 अर्गनिक लैब की जिसकी बहुत आउशकता होती है सार्टिफिकेशन एजनसी का एमपैनल करते वे किसानों को सस्ती दर पर और सार्टिफिकेशन की जो सुईधाय है वो उपलब्द कराने का प्रियास होगा नैशनल कॉपरेटिव एक्सपोर्ट लिमिटेट के द्वारा भी जो एक नया संस्थागत सोसाइटी का जो धाचा उपलब्द कराया गया है उसके अंतरगत एक ऐसे अम्ब्रेला और्गनि प्रोरेच, प्रोसेसिंग, मार्केटिंग, ब्रेंडिंग, लेबलिंग, पैकेजिंग और सार्टिफिकेशन के काम को और पूरा ही नहीं किया जाएगा इसके लिए किसानों को जिसकी बहुत बड़ी आफशक्ता हमारे ग्रामिल शेत्र में रहती है कि उनको टेक्निकल प्रोच जो है उसको सहकार से समरद्दी से जोडने का जो काम है इन संशोधनों के माध्यम से किया गया है इन तीन बड़े महत्पुन संशोधनों के साथ साथ मैं और दो विश्यों की जानकारी आपको देना चाहूंगा एक हमारे देश में मंत्री मंदल ने आज रुपी ड परशो में भारत में डिजिटल पेमेंट का एक बड़ा इको सिस्टम बना है पिछले दिसंबर में डिजिटल पेमेंट की वैल्यू जो बारा लाग करोड थी इस संक्या को भारत के जीडीपी के अनुपात में देखे तो यह लगभग 54 परसेंट है डिजिटल पेमेंट को और आगे बढ़ाने के लिए माने प्रधान मंत्री जी ने कैबिनेट में 2600 करोड रुपे मंजूर किये हैं इस इस इंसेंटिव स्कीम से डिजिटल पेमेंट को MSME सेक्टर, अनरगनाइज सेक्टर, किसान और मजदूरों तक ले जाना संभभ होगा यह पेमेंट बैंकिंग नेटवर्क से किया जाएगा, एक और निर्ने जो मैं आपके सामने बताना चाहता हूँ, मंत्री मंदल ने उसको एक कार्योत्तर स्विक्रती आज प्रदान करी है, जिसमें कोलकत्ता इस्थित National Center for Drinking Water, Sanitation and Quality का नाम करन, Dr. Shama Prasad Mukherji National Institute of Water and Sanitation के रूप में एक कार्योत्तर करती प्रदान की है, और National Center for Drinking Water, Sanitation and Quality स्वच्च भारत मिशन के लिए, बजट के अलावा वित्यस अंसादन जुटाने के लिए, डिस्वर्स करने के लिए, एक अच्छे प्रीमियर इंस्ट्यूशन के रूप में उसको अभी वो जो कारे कर रहा है, उसके नाम करन को किया ग जो इस multi-cooperative society में है कि PACS to APEX, मतलब primary to national level cooperative society, including primary societies, district, state and national level federation, and multi-state cooperative society can become its member. All these cooperatives will have their elected representative in the board of the society as per its bylaws. तो ये एक ऐसा एक विवस्थागर धाचा दिया है, जिसके देश के किसानों की बहुत आवशकता थी, ये आत्मनिर्बर भारत बनाने की द्रश्टी से, ग्रामीन भारत के समवर्धन की द्रश्टी से, सहकार से समरद्धी के लिए, और whole of the government approach को लेकर के ये तीन बड़े न दिये काहे है। तुर्वेश्ट उसको थाय करके आपको किया जाय का अरुसके साथ ही साथ जो सरकार की जो संस्था है, NCDC उसको उस्में स्टेव रहे है पिछले आट पर्शों में देश के भारत में डिजिटल पेमेंट पर बड़ा एको सिस्टम बना है। इस संख्या को भारत में जीडीपी के आनुपात में देखें तो लगभग 54 परसेंट है। डिजिटल पेमेंट को और आगे बढ़ाने के लिए माने प्रधान मंतिजी ने कैबिनेट में 2600 करोड रुपे मंजूर किये हैं। इसके साथ ही साथ इस इंसेंटिव इसकीम में डिजिटल पेमेंट को MSME, अनुर्णेज सेक्टर और किसानों और मजदूरों तक ले जाना संबह होगा। यह कार्या है पेमेंट बैंकिंग नेटवर्क में किया जाएगा। यह पूरे निर्ने के साथ आ रही है। तरुन शर्मा जी बिसनेस से यह जो MDI इंसेंटिव स्कीम है यह जो बजट में लास्ट एर अनॉंस हुआ था कि MDR मर्चंट डिस्काउंट रेट जो है 2000 से नीचे के जो टांजेक्शन सोंगे उंका जो टांजेक्शन कॉस्ट है वो गॉर्मेंट अदा करेगी। क्या वो ही उसी अमाउंट को सा 26 करोड में इंक्लूट किया गया है या अलग से कोई नई इंसेंटिव स्कीम लाँच एसा है कि रुपे डेविट का ट्रांजेक्शन के लिए जो 0.4% की दर से तथा जो आप कहा रहे हो 2000 तक के भीम UPI ट्रांजेक्शन के लिए 0.25% की दर से इंसेंटिव दिया जाएगा लेकिन इंडस्टी प्रोग्राम जैसे इंसूरेंस, मूच्वल फंड और जॉलरी, पेट्रोलियम प्रोडेक्ट और कुछ सेक्टर के लिए क्राइविट क्राइविट से संबंदिट ट्रांजेक्शन के लिए 0.15% की दर होई है पेक्टल ट्वीट कर लें थैक्टोर से माइ कुछ्केन इस रलेति तो जोशी मत्राइब है अपने को समय रख्षे आके फूरमाने कि महनने हो साँ इसमें दूर दराद के शेद्रों के लिए ज्यादा प्रावधान के इसको वर्टिकल विस्तार देने के दुश्टेस और मरिजद विस्तार देने के शेद्रों के लिए से लुश्टेस से लिए जने के दूड़ से लिए।